Hello बच्चों, आप सबका स्वागत है आप सबके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं class 9 का R D Sharma solution from latest edition book twenty twenty four. और आज हम इस वीडियो में स्टार्ट करेंगे chapter number one number system. और आज हम इस एक्सरसाइज का पूरा सोल्यूशन यहाँ पर समझेंगे। ये एक्सरसाइज आपकी बेसिक एक्सरसाइज है, जिस करके इसका इंट्रोडक्शन साथ के साथ क्वेश्चन के साथ साथ आपको मैं समझाता चला जाऊँगा कि क्वेश्चन में वो क्या पूछ रहा है और कैसे उसे सॉल्व करना है। तो स्टार्ट करेंगे वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, are the following statement true or false? Give reason for your answer. Every whole number is a natural number. तो सबसे पहले समझते हैं कि होल नंबर्स क्या होते हैं और natural numbers क्या होते हैं। natural number मतलब ऐसे नंबर जो वन से स्टार्ट होते हैं और they are positive numbers, जो कभी भी ख़त्म नहीं होते, they are known as natural number. अब होल नंबर्स क्या होते हैं? होल नंबर्स भी हमारे पॉजिटिव होते हैं, बट ये हमारे ऐसे नंबर्स होते हैं जीरो से स्टार्ट होते हैं, zero one two three four five and so on. ये भी कभी ख़त्म नहीं होते और they are also positive numbers. But यहाँ पर क्वेश्चन राइज कर रहा है कि क्या every whole number is a natural number? क्या सारे के सारे हमारे होल नंबर्स क्या natural numbers होंगे? नहीं होंगे, because अगर आप ध्यान से देखोगे तो whole number में एक एक्स्ट्रा नंबर प्रेजेंट है जो आपका होल natural number में नहीं लाइक कर रहा, that is zero. तो मतलब सारे के सारे होल नंबर्स नेचुरल नहीं होते, बट सारे के सारे natural numbers whole number हो सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा कंडीशन क्या होगी? फॉल्स हो गई, फॉल्स कि every whole number is not a natural number. तो ये हो गया हमारा इस पार्ट का सोल्यूशन।
क्वेश्चन नंबर वन का second part, every integer is a rational numbers. Integers और रैशनल नंबर्स क्या होता है पहले ये समझते हैं। आपको पता है कि integers क्या होंगे, the combination of negatives and positive numbers. सारे के सारे negatives and positive numbers are known as integers. Integers को हम डिफाइन किससे करते हैं? कैपिटल जेड से। Like example minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three and so on. सारे के सारे नेगेटिव नंबर्स, सारे के सारे positive numbers are known as integers. Rational numbers क्या होते हैं? एक ऐसे नंबर्स जिसको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं फ्रैक्शन की फॉर्म में, पी बाई क्यू की फॉर्म में, where q is not equal to zero. जैसे कि example minus three by one, four by one, zero by one, five by three, four by seven, ये सारे के सारे हमारे कैसे नंबर्स होंगे? रैशनल नंबर्स होंगे। तो रैशनल नंबर्स में हमारे नेगेटिव नंबर्स भी आ रहे हैं, पॉजिटिव नंबर्स भी आ रहे हैं। अगर मैं integers को रिप्रेजेंट करूँ फ्रैक्शन की फॉर्म में, लाइक थ्री को अगर मैं थ्री बाय वन लिख सकता हूँ, जीरो को मैं जीरो बाय वन लिख सकता हूँ, तो मतलब ये हमारी क्या बन गई? रिप्रेजेंटेशन बन गई रैशनल की। तो मतलब सारे के सारे integers क्या होंगे? रैशनल नंबर्स होंगे। तो हमारी कंडीशन क्या होगी? फुलफिल होगी। तो यहाँ पर आप लिखोगे true, every integer is a rational number.
तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का solution. Part number third, every rational number is an integers. अभी आपने पढ़ा कि रैशनल नंबर्स कैसे होते हैं, ऐसे नंबर्स जिसको मैं पी बाई क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, where q is not equal to zero. Like example one by two, minus one, zero by one, three by four and many more numbers. और अगर मैं integers की बात करूँ तो integers हमारे क्या होते हैं, negative numbers and positive numbers, like minus three, minus two, minus one, zero by one, five by one, six by one. अगर मैं यहाँ पर पैटर्न देखूँ, पॉजिटिव नंबर्स अगर होंगे और डिनोमिनेटर में अगर वन होगा तो मैं integers को रैशनल में रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। बट यहाँ पर बात हो रही है आपकी एवरी रैशनल नंबर्स की, सारे के सारे रैशनल नंबर्स integers नहीं होंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर एग्जांपल ले लिया three by four, three by four हमारा integers नहीं होगा क्योंकि हमारा क्या है थ्री बाई फोर फ्रैक्शन में, और फ्रैक्शन में हमारे integers नहीं होते। अगर मैं सिर्फ फाइव बाई वन करूँ, सिक्स बाई वन करूँ, वो हमारे integers बन जाते हैं। तो जिस करके ये हमारी कंडीशन क्या हो गई, फेल होगी। तो यहाँ पर आप लिखोगे false, every rational numbers is not an integer. Part number four, every natural number is a whole numbers. आपको पता है कि natural नंबर्स क्या होते हैं, जो वन से स्टार्ट होंगे, one two three four and so on. Whole numbers क्या होंगे, जो जीरो से स्टार्ट होंगे, zero one two three four and so on. और अगर मैं यहाँ पर ध्यान से देखूँ, अगर मैं वन से स्टार्ट देखूँ, वन टू थ्री फोर सारे, ये हमारे नंबर्स कैसे कहलाएंगे, natural नंबर्स। मतलब सारे के सारे जो natural नंबर्स हैं वो किसके अंदर आ रहे हैं, whole numbers के अंदर आ रहे हैं। तो that means ये हमारी कंडीशन क्या हो गई, ट्रू हो गई। तो यहाँ पर आप लिखोगे true, every natural number is a whole number. Part number five, every integer is a whole numbers. सबसे पहले नंबर्स को समझते हैं। integers क्या होते हैं, जिसमें हमारे नेगेटिव नंबर्स भी होंगे, पॉजिटिव नंबर्स भी होंगे, like minus one, zero, one, two, three, many positive numbers और मैनी नेगेटिव नंबर्स। ये हमारे सारे क्या कहलाएंगे, integers. whole numbers की बात करें तो zero, one, two, three and so on. अगर मैं इन दोनों में रिलेशन देखूं तो जीरो से अगर मैं स्टार्ट करता हूं, ये सारे whole numbers हैं, बट integers में ये एक्स्ट्रा नंबर्स हैं जो हमारे whole numbers में इंक्लूड नहीं हो रहे। तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे, every integer is not a whole number. तो ये कंडीशन क्या होगी, फॉल्स। तो यहाँ पर आप लिखोगे false, every integers is not a whole number.
Part number six, every rational number is a whole number. सबसे पहले डेफिनेशन समझते हैं। आपको पता है कि रैशनल नंबर्स क्या होते हैं, ऐसे नंबर्स जिसको मैं पी बाई क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। और रैशनल नंबर्स हमारे नेगेटिव भी हो सकते हैं, पॉजिटिव, जैसे minus one by two, zero by two, one by two, ये हमारे एग्जाम्पल्स हो गए रैशनल नंबर्स के। होल नंबर्स क्या होते हैं, जो जीरो से स्टार्ट होंगे, zero one two three four and so on. इन सारे नंबर्स को मैं फ्रैक्शन की फॉर्म में भी रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, like zero by one, one by one, two by one, three by one. तो मतलब ये होल नंबर सारे रैशनल कहलाएंगे, बट क्या होल नंबर्स में नेगेटिव नंबर्स आ रहे हैं? नहीं आ रहे। तो that means सारे के सारे जो रैशनल नंबर्स होंगे वो होल नंबर्स नहीं होंगे। तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे, every rational numbers is not a whole number. Question number second, is zero a rational numbers? क्या हमारा जीरो रैशनल नंबर होता है? अगर हम रैशनल नंबर्स की डेफिनेशन करें, रैशनल नंबर्स क्या होते हैं? एक ऐसे नंबर्स जिसको मैं पी बाई क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकता हूँ और where q is not equal to zero. इसने पूछा कि क्या जीरो हमारा रैशनल नंबर है? अगर मैं जीरो को देखूं, यस, जीरो के नीचे मैं कोई भी नंबर रखूंगा तो मेरा ऑलवेज आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा। तो that means zero by two लिख दूँ, जीरो बाय वन लिख दूँ, या फिर जीरो बाय माइनस टू लिख दूँ, बट नीचे आपका क्यू जीरो नहीं होना चाहिए। तो यस, मैं जीरो को रिप्रेजेंट कर सकता हूँ रैशनल नंबर की फॉर्म में। Can you write it in the form of P by Q? Yes. तो यहाँ पर आंसर बनेगा yes, zero is a rational number, और उसको आप रिप्रेजेंट कर सकते हो किसी भी एग्जाम्पल में, zero by three, zero by two, zero by one, zero by minus two, किसी भी पैटर्न में आप उसको रिप्रेजेंट कर सकते हो। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर टू का solution. Question number third, find five rational numbers between one and two. आपके पास दो नंबर दे रखे हैं वन एंड टू, और आपको पांच नंबर निकालने हैं बिटवीन वन एंड टू। तो इसके लिए आपको हमेशा ट्रिक याद रखनी है कि जितने आपको नंबर्स निकालने हैं उसमें आपने प्लस वन ऐड करना है और उसी नंबर को आपने मल्टीप्लाई करना है और डिवाइड करना है। ये ट्रिक आपकी कब वैलिड होगी, जब इस दो नंबर्स के बीच नीचे क्या होगा, सेम नंबर होगा। जैसे वन और टू के नीचे कुछ नंबर नहीं था, that means वो वन है। तो ये कंडीशन आपकी तभी लगेगी जब आपके दो नंबर्स के नीचे सेम नंबर हो। जैसे कि यहाँ पर वन एंड टू, तो आपको कितने नंबर्स निकालने हैं, फाइव। तो फाइव में आपने वन ऐड किया सिक्स, तो यहाँ पर आपने सबसे पहले लिख देना वन और यहाँ पर लिख देना आपने टू। सिक्स से आपने क्या करना है, मल्टीप्लाई, सिक्स से आपने डिवाइड, इसी को नंबर को भी आपने सिक्स से मल्टीप्लाई, सिक्स से डिवाइड। तो आपका ये फ्रैक्शन में वन है, तो ये आपका नंबर क्या बन गया, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स वन जा सिक्स, ये आपका बन गया ट्वेल्व बाई सिक्स। और अगर आप ध्यान से देखो, सिक्स और ट्वेल्व के बीच में कितने नंबर्स लाई कर रहे हैं, फाइव नंबर लाई कर रहे हैं, like seven eight nine ten eleven, क्योंकि आपको सिक्स और ट्वेल्व को कंसिडर नहीं करना। तो यहाँ पर आप लिखोगे five rational numbers are Seven by six, eight by six, nine by six, ten by six and eleven by six. तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का solution. Question number four, find six rational numbers between three and four. यहाँ पर भी थ्री के नीचे कुछ नहीं है, मतलब वन और इसके नीचे ही वन, दोनों नंबर्स के डिनोमिनेटर में सेम नंबर है। तो यहाँ पर मैं वही ट्रिक को लगा सकता हूँ जो हमने प्रीवियस क्वेश्चन में लगाया। यहाँ पर आपको टोटल नंबर कितने चाहिए, सिक्स। तो सबसे पहले आप सिक्स में कितना ऐड करोगे, वन, तो सिक्स प्लस वन सेवन। तो यहाँ पर आप लिखोगे नंबर्स को थ्री बाय वन और फोर बाय वन, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे सेवन से और डिवाइड करेंगे सेवन से, इसको भी सेवन से मल्टीप्लाई, सेवन से डिवाइड, तो आपका नंबर बन गया थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन बाय सेवन और यहाँ पर आपका नंबर बन गया ट्वेंटी एट अपॉन सेवन। और अगर आप ट्वेंटी वन और ट्वेंटी एट के बीच में नंबर्स काउंट करोगे तो आपके कितने नंबर्स आएंगे, six, like twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six and twenty seven. और आपको छः नंबर ही चाहिए थे, तो यहाँ पर आप लिखोगे six rational numbers are twenty two by seven, twenty three by seven, twenty four by seven, twenty five by seven, twenty six by seven, twenty seven by seven. तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का solution. Question number five, find five rational numbers between three by five and four by five. यहाँ पर अगर आप नंबर देखो, एक नंबर दे रखा है थ्री बाय फाइव, एक नंबर आपको दे रखा है फोर बाय फाइव, दोनों के डिनोमिनेटर की वैल्यू क्या है, सेम है। तो यहाँ पर भी हम वही ट्रिक अप्लाई करेंगे। आपको कितने नंबर चाहिए, फाइव। फाइव में आपने वन ऐड करना है सिक्स, और सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे, सिक्स से डिवाइड करोगे, तो यहाँ पर आपका नंबर बन गया सिक्स बाई सिक्स, और यहाँ पर भी आपने मल्टीप्लाई कर दिया सिक्स बाई सिक्स, तो आपका नया नंबर डिजाइन हो गया सिक्स थ्री जा एटीन अपॉन सिक्स फाइव जा थर्टी, सिक्स फोर जा twenty four upon five six जा थर्टी। एटीन और ट्वेंटी फोर के बीच में कितने नंबर्स हैं, फाइव नंबर्स हैं, और आपको भी पाँच नंबर चाहिए थे, तो यहाँ पर आप लिखोगे five rational numbers are nineteen upon thirty, twenty upon thirty, twenty one upon thirty, twenty two upon thirty, twenty three upon thirty. इसको आप और फर्दर सिंप्लीफाई भी कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पर ट्वेंटी बाई थर्टी आपका रिजॉल्व हो रहा है और ट्वेंटी वन बाई थर्टी भी हो रहा है, तो आपका फाइनल आंसर एक और बन सकता है नाइनटीन बाई थर्टी, ये आपका बन गया टू बाई थ्री, ये आपका बन गया सेवन बाई टेन, ये आपका बन गया इलेवन बाई फिफ्टीन और ये आपका ट्वेंटी थ्री बाई थर्टी। तो ये आपके दोनों आंसर करेक्ट हैं। डिपेंड करता है कि आपके स्कूल में कैसे सिखा रहे हैं, कि अगर आपको बोला जाए कि आपको इसको सिंप्लीफाई भी करना है तो then आप इसको सिंप्लीफाई करके भी रिप्रेजेंट कर सकते हो। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव का सोल्यूशन।
तो ये थे आपके एक्सरसाइज वन पॉइंट वन के सारे क्वेश्चन का इजी एक्सप्लेनेशन के साथ सोल्यूशन। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा शेयर करें और फर्दर सोल्यूशन देखने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, because हम डेली वीडियो अब अपलोड करने वाले हैं जिससे आपके सारे सोल्यूशन आपके टाइम टू टाइम हो जाए। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care.